हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं always new movie updates. Weekend ka Vaar, Salman Khan weekend के वॉर पे आए हैं। इस बार थोड़ा कहीं ना कहीं चेंज रखा गया है। पहले सिर्फ एक हफ्ते में एक कॉलर ऑफ द वीक आता था, लेकिन इस बार कम से कम दस कॉलर्स आने वाले हैं जो कि अलग अलग कंटेस्टेंट से सवाल पूछने वाले हैं, अपनी राय बताने वाले हैं। आपको याद होगा कल एक कंटेस्टेंट आए थे जिन्होंने Sonali से क्वेश्चन पूछा था और Sonali वहाँ पे भी बौखला गई थी। Sonali कहीं ना कहीं Salman Khan को भी कह रही थी कि भाई Salman Khan, मैंने किसी को भी ये नहीं कहा है कि आप मुझे बाहर आकर के मिलो। जब कहा पूछा जाता है कॉलर से कि आपने जो है रुबीना को गालियाँ दे दी, वो भी एक कागज़ के लिए कि कागज़ फाड़ दिया, आप क्या पागल हो गई क्या, कैसे आप ये बातें कर रही हैं? तो कहीं ना कहीं Sonali ने कहा था कि इसने मेरी बेटी को गाली दी तो उसकी वजह से मुझे ज़्यादा गुस्सा आया। अब यहाँ पे Salman Khan बिल्कुल बात काटते हुए कहते हैं। अब एक बात ये भी थी कि Salman Khan ने बात काटी, कहा कि भाई रुबीना ने वो सब चीज़ें नहीं कही थी जो तुम कह रही हो, यानी कि तुम्हारी बेटी को कोई गाली नहीं दी गई थी। Rahulvaidya की शक्ल वहाँ पे थोड़ी लाल हो जाती है क्योंकि Rahulvaidya ही वो शख्स थे और Arshi Khan जो कि बार बार ये कह रहे थे कि भाई रुबीना ने गाली दी। बल्कि Rahulvaidya की एक अजीब बात ये थी कि जो Rahulvaidya स्टेटमेंट कह रहे थे कि उसने बात की थी कि क्या अगर तुम्हारी बेटी को भी कोई ये कहता तो वो सही होता। जब ये स्टेटमेंट Rahulvaidya कह रहे थे वही रुबीना ने कही, लेकिन Rahulvaidya स्टेटमेंट को पता नहीं क्यों ट्विस्ट कर रहे थे। बार बार ये कह रहे थे कि जब मैंने ये स्टेटमेंट सुनी सुनी तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गई, ये बहुत गलत है, रुबीना ने बहुत गलत किया, इस तरह से वो कह रहे थे। अब अभिनव भी समझाने के लिए आए कि भाई उसने वो गाली के रूप में नहीं कहा, उसने क्वेश्चनिंग की, लेकिन अभिनव ने जो फुल स्टेटमेंट दी वो करेक्ट नहीं थी जो रुबीना ने कही थी। रुबीना ने वो स्टेटमेंट की थी जो Rahulvaidya ने कही थी, लेकिन Rahulvaidya ज़बरदस्ती उस स्टेटमेंट को ट्विस्ट करके उसे एक गाली के रूप में बताना चाहते थे कि नहीं, उसने क्वेश्चनिंग नहीं, उसने गाली दी थी। अब यहाँ पे बात यह होगी कि Salman Khan ने Weekend ka Vaar पे साफ साफ कह दिया कि बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। Sonali जी, आपको बरगलाया गया, आपको फालतू में मिर्ची लगाई गई, आपकी बेटी को बिल्कुल भी गाली रुबीना ने नहीं दी थी, बल्कि रुबीना ने कंसर्न दिखाते हुए कहा था कि क्या अगर आपकी बेटी को भी कोई यही कहता तो आप वो सुन पाती। वेल, कहीं ना कहीं सबके मुंह पे तमाचा मार दिया है Salman Khan ने Weekend ka Vaar पे, जो कि रुबीना पे फालतू में इल्ज़ाम लगा रहे थे, चाहे वो अली हो, चाहे अली ने इल्ज़ाम नहीं, अली ने वाक्य कहा, Rahul, Arshi और Eijaz. तो आपको क्या कहना कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये Weekend ka Vaar रहने वाला है। सब्सक्राइब करें, धन्यवाद।